हाँ दोस्तों देखिए, मैंने आपको बताया था कि वायरस से होने वाली कौन-कौन सी बीमारियाँ हैं, तो इनका एक लिस्ट ही मैं आपको बना के दे दे मैं बना दे रहा हूँ आपके लिए। आप इनको देखिए, इनको ध्यान से लिख लीजिएगा या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और याद कर लीजिएगा। तो देखिए, पहला मैंने कॉमन कोल्ड, जो आपको सिंपल जो सर्दी बुखार हो जाता है कॉमन कोल्ड, ये भी वायरस होने वाली बीमारी है। उसके बाद इन्फ्लुएंजा, जिससे आपके जुकाम वुकाम होते हैं या कफ हो जाते हैं। फिर आपका डेंगू फीवर बड़ा खतरनाक है ये। देखिए डेंगू फीवर भी क्या होता है कि देखिए जो मॉस्किटो जो मच्छर काटती है तो एक्चुअली में वो सिर्फ कैरियर होती है। वो क्या करता है कि वायरस को कैरी करती है। वो वो उस मच्छर का गलती यही है कि वो काट करके वायरस को ले गया, समझ गए ना। तो ये आपका डेंगू फीवर हो गया। उसके बाद देखिए क्या होता है कि हेपेटाइटिस बी, ये बड़ा खतरनाक है अभी वर्तमान में। हेपेटाइटिस बी मेनली अगर कंटेमिनेटेड अगर वाटर पियेंगे आप, पानी अगर साफ़ सुथरा ना हो तो ये होने के चांसेज होते हैं। फिर एड्स, इसके बारे में मैंने आपसे बताया कि एड्स क्या है कि ये एक सिस्टम में हमारे इम्यून सिस्टम को बर्बाद कर देती है। उसके बाद देखिए चिकन पॉक्स, ये भी बड़ा खतरनाक है चिकन पॉक्स, समझ गए। ये मेजल्स, ये बताया कि एक वीमेंस में या महिलाओं में होने वाली एक जो जो जेनिटल डिजीज है, जो जो जेनिटल ऑर्गन्स है उनको प्रभावित करता है ये मेजल्स। उसके बाद मम मम्स के बारे में बताया कि हमारा जो गाल है ना, ये हमारा जो जैसे मान लीजिए जो ग्लैंड्स है हमारा पैरोटिड ग्लैंड्स है, उनको प्रभावित करता है और स्वेल कर जाता है, ये ध्यान रखिएगा। फिर आपका जो सार्स है, देखिए कुछ दो तीन चार साल पहले बड़ा खतरनाक था। और एक जैसे एक H one N one virus है, H one N one virus, देखिए ये बोलते हैं ना कि जो हमारा कोविड का जो वायरस है वो इसी का एक टाइप है या बोलते हैं कि म्यूटेंट है, इसी से डेवलप किया है। जैसे साइंटिस्टों ने अभी रिसर्च करके बताया था कि जो कोविड वायरस है इसको जो ओरिजिन होने का main source H one N one virus का एक म्यूटेंट है, इसी से डेवलप किया होगा। इसके बाद देखिए एक आपका स्मॉल पॉक्स है, जो पहले बड़ा खतरनाक होता था स्मॉल पॉक्स, मतलब जो देखे होंगे जो करीब तीस चालीस साल या पचास साल पुराने जो लोग होंगे उनको चेहरे पे गड्ढे गड्ढे, तो ये स्मॉल पॉक्स के वजह से होता था। देखिए ये स्वाइन फ्लू, ये जो सांस से रिलेटेड, जैसे मान लीजिए रेस्पिरेटरी सिस्टम को हमारा प्रभावित करता है, तो ये भी देखिए एक खतरनाक बीमारी था, लेकिन अब इसके उपाय बन गए हैं। उसके बाद देखिए पोलियोमाइसिटीज, मतलब आज से करीब 25 साल या 30 साल पहले दुनिया के लिए बहुत बड़ी महामारी थी। सौभाग्य है कि भारत को 2011 में पोलियो फ्री नेशन डिक्लेयर किया गया डब्ल्यू एच ओ के थ्रू, लेकिन फिर भी अभी जो इम्यूनाइजेशन प्रोसेस अभी भी है, क्योंकि देखिए पता है कि हमारे जो नेबल नेशन है उनमें से कुछ ऐसे देश हैं या ऐसे बेवकूफ़ हैं, उन्हें बोलिए, क्योंकि उन्होंने सही तरीके से ये जो पोलियोमाइसिटीज का जो वैक्सीनेशन को सपोर्ट नहीं किया, तो इनके वायरस अभी नेबर में हैं। इसीलिए डब्ल्यू एच ओ बोलते हैं कि देखिए जब तक अगर पूरी दुनिया से ख़त्म ना हो जाए और जो इस प्रकार के जो लोग हैं तो जो मतलब ये सब कम समझते हैं, आप पिलाते रहिए उनको, अपने आप सुरक्षा रखिए इनको। तो इसीलिए वैक्सीनेशन का भी चलता है पोलियो का। उसके बाद देखिए जापानी इंसेफ्लाइटिस, समझ गए, ये दो साल पहले बिहार खुद ही इससे बहुत प्रभावित था। बहुत सारे बच्चे जो चमकी बुखार बोलते हैं, ये इसी वायरस से प्रभावित हुए थे। अगला देखिए मंकी पॉक्स, ये 2018-19 में या 20 में केरला में पहली बार देखा गया था। जैसे ये दुनिया में तो पहले था, लेकिन भारत में पहली बार केरला में देखा गया था मंकी पॉक्स। एक्चुअली क्या हुआ था कि उन मंकी उसका कैरियर था और इनसे इंसानों में या और जानवरों में जा रही थी ये बीमारी मंकी पॉक्स। एक देखिए इबोला वायरस, इबोला वायरस बोलते हैं कि एकदम इतना जो हड्डियाँ जब ये होता है ना, जैसे जिसे मेनली इबोला एक साउथ अफ्रीका की रिवर है और उन्हीं के आसपास कुछ जगह पर देखा गया था, इसीलिए उस रिवर के नाम पर इबोला वायरस रखा गया। ये भी बड़ा खतरनाक है, अगर जिसको हो जाता है ना, बोलते हैं कि ब्रेन बिल्कुल फटने लगता है, बहुत तेज़ की दर्द होती है और मतलब बेचारे तड़प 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 के मर जाते हैं। एक जीका वायरस, जीका वायरस देखिए ये भी बड़ा खतरनाक है और इनमें क्या होता है कि देखिए मेनली इनसे इन्फेक्टेड होते हैं जो जो छोटे जो बच्चे जो जो जन्म नहीं लिए हैं, जो अपनी माता के गर्भ में हैं, उनमें अगर महिलाओं का अगर इन्फेक्शन हो जाता है तो बच्चे का जो नर्वस सिस्टम है, उनका ब्रेन का ग्रोथ ही रुक जाता है, या मतलब जो प्रॉपर वे में जब ब्रेन का डेवलपमेंट हो ही नहीं पाता होता है। जैसे जानते हैं जब अगर ये 2020 की बात है, जब शायद ओलंपिक वहाँ पे था, तो उस समय ये, ये ब्राज़ील में ओलंपिक होने वाला था और उस समय जीका का प्रभाव वहाँ पे बहुत ज़्यादा था। तो वहाँ की सरकार ने एक नोटिस दिया था कि ऐसे वीमेंस जो मान लीजिए कुछ दिन का प्रेगनेंसी से हैं, तो उन्हें स्ट्रिक्टली मना किया गया था कि वो कभी भी जो जो पब्लिक एक्टिविटी में शामिल ना हो, क्योंकि ये डर था कि ये वायरस उनके थ्रू उनके बच्चे के ब्रेन में चला जाए और बच्चे जो होते हैं फिजिकली डिसेबल हो। तो इसीलिए ये भी बड़ा खतरनाक है जीका वायरस। और एक बात ध्यान रखिएगा, जीका वायरस को ले जाने वाला यही है जो हमारे डेंगू फीवर को ले जाता है, समझ गए ना। तो इसीलिए ये समझिए भाई बंधु हैं ये डेंगू और जीका, इनको ले जाने वाले सेम कैरियर है। तो दोस्तों देखिए आज यहीं तक, आज आप ये वायरस के बारे में पूरे जान जाइए। अगले वीडियो में इसके बाद का जो है हम जैसे आपको ये हो गया आपका मोनेरा हो गया, प्रोटिस्टा में शुरू करूंगा, प्रोटिस्टा और फंजाई ये दोनों हो जाए, मतलब ये दो सेगमेंट खत्म हो जाएगा। तो अगले वीडियो का वेट करिए। जय हिंद, thank you.